नमस्कार, मैं हूँ मयूरी श्रीवास्तव, आप देख रहे हैं प्राइम टीवी। रुक करते हैं खबर की ओर। वाराणसी में ज्ञानवापी परिसर में श्रृंगार गौरी के नियमित दर्शन और पूजन की मांग को लेकर दायर याचिका सुनवाई योग्य है या नहीं, इस पर वाराणसी की अदालत आज अपना फैसला सुनाएगी। इसके मद्देनजर शहर में धारा 144 लागू कर दी गई है। इसके साथ ही सभी पुलिस अधिकारियों को अपने क्षेत्रों के धर्म गुरुओं के साथ संवाद करने का निर्देश दिया गया है। पूरे शहर भर में जरूरत के हिसाब से पुलिस बल तैनात किया गया है। आपको बता दें कि इस फैसले को लेकर हिंदू पक्ष में उत्साह का माहौल है। कहा जा रहा है कि हिंदू पक्ष को अपने पक्ष में फैसला आने की उम्मीद है। इस खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए हम अपने संवाददाता अफ्ताब का रुख करेंगे। अफ्ताब, ज्ञानवापी और श्रृंगार गौरी को लेकर आज फैसला आना है, इसको लेकर क्या जानकारी है आपके पास?
जी जी आपको बता दें कि ज्ञानवापी श्रृंगार गौरी केस के मेरिट पर आज जिला जज डॉक्टर अजय के विशेष की अदालत में फैसला आने की उम्मीद है। फैसले में तय हो जाएगा कि अदालत में दायर वाद सुनने योग्य है या नहीं है। पिछली सुनवाई के दौरान पक्ष दोनों पक्ष की बहस पूरी होने के बाद अदालत ने सुनवाई के लिए 12 सितंबर की तिथि तय की थी। ज्ञानवापी गौरी श्रृंगार केस के मेरिट पर फैसले को मद्देनजर रखते हुए पुलिस ने हाई अलर्ट जारी कर दिया।
जी
जी
जी, इसके फैसले आने से पहले इलाके में 144 धारा लागू की गई है और क्या कुछ इंतजाम किए गए हैं या निर्देश दिया गया है?
जी आपको बता दें कि फैसले को मद्देनजर हाई हाई अलर्ट जारी कर दिया गया है। पिछले सिविल जज सीनियर डिवीजन की कोर्ट के आदेश ऊपर आदेश को लेकर के पूजन सौंपने के संबंधी को लेकर के राकेश सिंह व पाँच महिलाओं द्वारा गुहार लगाई गई थी। प्रतिवादी अंजुमन इंतजामिया कमेटी की तरफ से जो पेश किया गया था उसको सौंपने के संबंधित लेकर के वादी राकेश सिंह पाँच महिलाओं ने गुहार लगाई थी। प्रतिवादी अंजुमन इंतजामिया मस्जिद के प्रार्थना पर देकर वाद की पोषणीयता पर सवाल उठाया था। अदालत ने प्रतिवादी अर्जी को दरकिनार करते हुए सुनवाई की सुनवाई की और ज्ञानवापी परिसर का सर्वे कराकर रिपोर्ट तलब की थी। इसी दौरान अंजुमन इंतजामिया कमेटी के सुप्रीम कोर्ट में विशेष अनुमति याचिका दायर की थी। सुप्रीम कोर्ट के निर्देश पर जिला जज वाराणसी की अदालत में 26 मई को पहली सुनवाई हुई थी। मस्जिद कमेटी की ओर से सिविल प्रक्रिया सहित आदेश seven act seven eleven act के तहत मेरिट के तहत केस खारिज करने के लिए तिथियों पर दलीलें दी गई थी। 24 अगस्त को दोनों पक्ष को सुनने के बाद कोर्ट ने आदेश सुरक्षित रख, रख लिया है। उसी दौरान आपको बता दें कि लिखित बहस भी पक्ष, वादी पक्ष की तरफ से लिखित बहस भी दी गई है और मुस्लिम पक्ष ने भी कई विवरण व पत्रावली कोर्ट में दी है। पूर्व में हाई कोर्ट से मुस्लिम पक्ष की ओर केस मेरिट पर संबंधित याचिका खारिज हो चुकी है। ज्ञानवापी गौरी श्रृंगार केस के मेरिट पर फैसले के मद्देनजर पुलिस हाई अलर्ट शहर में धारा 144 लागू करके सार्वजनिक स्थल, स्टेशन, रोडवेज, घाट, मंदिर व संवेदनशील स्थलों पर रात की रात में निगरानी बढ़ा दी है।
आपको बता दें कि ज्ञानवापी क्षेत्र में पुलिस अधिकारियों द्वारा फुट पेट्रोलिंग भी का निर्देश दिया गया है और वहीं धर्मगुरुओं के साथ प्रबुद्धजनों के संग बैठक शांति की अपील भी की जा रही है।
आफ्ताब, जैसे आज कहा गया है फैसले आने की बात कही गई है, तो ये कितने बजे तक फैसला आ सकता है?
देखिए, फैसला आने की उम्मीद है दो बजे तक फैसला आने की उम्मीद है, जिसको लेकर कमिश्नरेट ने कानून व्यवस्था का संभावित चुनौतियों से निपटने की तैयारी पूरी तरीके से कर ली है। फैसला आने पर और त्योहारों को भी लेकर के सभी धर्म गुरुओं से बातचीत भी कर रहे हैं, लोगों को संवाद किया कि निर्देश दिया कि जांच के लिए कि लोग लोगों लोग लोगों से अपील की जा रही है कि शांति बनाए जाए। और जब भी सुनवाई होती है मैडम, अभी तो दो बजे के बाद ही फैसला आने की उम्मीद है।
जी, कहा जा रहा है कि हिंदू पक्ष को अपने पक्ष में फैसला आने की उम्मीद है, तो हिंदू पक्ष में कैसा माहौल देखने को मिल रहा है?
देखिए, हिंदू पक्ष में काफी उत्साह है, काफी उनके अंदर उत्साह है और वो उनका ये कहना है, मानना है कि हमारे पक्ष में फैसला होगा, लेकिन ये तभी स्पष्ट होगा जब अदालत क्या फैसला करता है, ये तो अदालत समय बताएगा।
जी, धन्यवाद आफ्ताब तमाम जानकारी के लिए। फिलहाल इस खबर में इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Prime TV.
कुछ भाव पुष्प।